ओम नमो भगवते वासु दिवाय श्री मद भागवत माहात्मे पहला अध्याय देवर्शी नारद की भक्ति से भेंट सच्चिदा अनन्द सुरूप भगवान श्री कृष्ण को हम नमस्कार करते हैं जो जगत की उत्पत्ति, स्थिती और विनाश के हेतु तथा आध्यात्मिक, आधि दैविक और आधि भौतिक तीनों प्रकार के तापों का नाश करने वाले हैं जिस समय श्री शुकदेव जी का यग्यो पवीत संसकार भी नहीं हुआ था, तथा लौकिक वैदिक कर्मों के अनुष्ठान का अवसर भी नहीं आया था तभी उन्हें अकेले ही सन्यास लेने के लिए घर से जाते देखकर उनके पिता व्यास जी विरह से कातर होकर पुकारने लगे बेटा, बेटा तुम कहां जा रहे हो उस समय व्रिक्षों ने तन्मय होने के कारण श्री शुकदेव जी की योर से उत्तर दिया था ऐसे सर्वभूत हृदय स्वरूप श्री शुकदेव मुनि को मैं नमस्कार करता हूँ एक बार भगवत कथा मृत का रसा स्वादन करने में कुशल मुनिवर शौनक जी ने नैमिशा रण्यक छेत्र में विराजमान महामति सूत जी को नमस्कार करके उनसे पूछा शौनक जी बोले सूत जी आपका ज्यान अज्यानान्धकार को नश्ट करने के लिए करोणों सूरियों के समान है आप हमारे कानों के लिए रसायन अम्रित सुरूप सारगर्भित कथा कहिए भक्ति ज्यान और वैराग्य से प्राप्त होने वाले महान विवेक के व्रिद्धी किस प्रकार होती है तथा वैशनव लोग किस तरह इस माया मोह से अपना पीछा छुडाते हैं इस घोर कलिकाल में जीव प्रायह आसुरी सुभाव के हो गये हैं विविद क्लेशों से आकरांत इन जीवों को शुद्ध दैवी शक्ति संपन्न बनाने का सर्वश्रेष्ट उपाय क्या है सूत जी आप हमें कोई ऐसा शाश्वत साधन बताईए जो सबसे अधिक कल्यान कारी तथा पवित्र करने वालों में भी पवित्र हो तथा जो भगवान श्रे कृष्ण की प्राप्ति करा दे चिंता मनी केवल लौकिक सुख दे सकती है और कल्प व्रिक्ष अधिक से अधिक स्वर्गिय संपत्ति दे सकता है परन्त गुरुदेव प्रसन्न होकर भगवान का योगी दुरलब नित्य वैकुंठ धाम दे देते हैं सूत जी ने कहा शोनक जी तुम्हारे हिर्दय में भगवान का प्रेम है इसलिए मैं विचार कर तुम्हें संपूर्ण सिध्धानतों का निश्कर्ष सुनाता हूं जो जन्म मृत्य के भय का नाश कर देता है जो भगति के प्रवाह को बढ़ाता है और भगवान श्री कृष जी ने कलियुग में जीवों के काल रूपी सरब के मुख का ग्रास होने के त्रास का आत्यंतिक नाश करने के लिए श्री मद्भागवत शास्त्र का प्रवचन किया है मन की शुद्धि के लिए इससे बढ़कर कोई साधन नहीं है जब मनुष्ट के जन्म जन्मांतर का पु के लिए सभा में विराजमान हुए तब देवता लोग उनके पास अम्रित का कलश लेकर आए देवता अपना काम बनाने में बड़े कुशल होते हैं अतह यहां भी सब ने शुकदेव मुनी को नमस्कार करके कहा आप यह अम्रित लेकर बदले में हमें कथा अम्रित का द्या करने पर राजा परीक्षित अम्रित का पान करें और हम सब श्री मद भागवत रूप अम्रित का पान करेंगे इस संसार में कहां काच और कहां महामुल्य मनी तथा कहां सुधा और कहां कथा श्री शुकदेव जी ने उस समय देवताओं की हसी उड़ा दी उन्हें भक्ति श देवताओं को भी दुरलब है पूर्वकाल में श्री मत भागवत के श्रमण से ही राजा परिक्षित की मुक्ति देखकर ब्रह्मा जी को भी बड़ा आश्चर्य हुआ था उन्होंने सत्य लोक में तराजू बांध कर सब साधनों को तौला अन्य सभी साधन तौल में हलके भागवत रूप भागवत शास्त्र को ही पढ़ने सुनने से ततकाल मुक्ष देने वाला निश्चे किया सप्ताह विधि से श्रमण करने पर यह निश्चे ही भक्ति प्रदान करता है पूर्वकाल में इसे दया परायन सनकादि ने देवर्षी नारद को सुनाया था यद्यपी देवर्षी ने पहले ब्रह्मा जी के मुक्ष से इसे श्रमण कर लिया था तथा पी सप्ताह श्रमण की विधितों उन्हें सनकादि ने ही बताई थी शौनक जी ने पूछा सांसारिक प्रपंच से मुक्त एवं विचरन शील नारद जी का सनकादि के साथ संयोग कहा हुआ और विधि विधान के श्रमण में उनकी प्रीति कैसे हुई सूत जी ने कहा अब मैं तुम्हें वह भक्ती पूर्ण कथानक सुनाता हूँ जो श्री शुकदेव जी ने मुझे अपना अनन्य शिष्य जानकर एकांत में सुनाया था एक दिन विशाला पूरी में वे चारों निर्मल रिशी सत्संग के लिए आये महा उन्होंने नारज जी को देखा सनकादी ने पूछा ब्रह्मन आपका मुख उदास क्यों हो रहा है आप चिंतातुर कैसे है इतनी जल्दी जल्दी आप कहां जा रहे है और आपका आगमन कहां से हो रहा है इस समय तो आप उस पुरुष के समान व्याकुल जान पड़ते हैं जिसका सारा धन लुट गया हो आप जैसे आसक्ति रहित पुरुषों के लिए यह उचित नहीं है इसका कारण बताईए नारज जी ने कहा मैं सर्वोत्तम लोग समझकर पृत्वी में आया था यहां पुषकर, प्रयाग, काशी, गोदावरी, हरिद्वार, कुरुक्षेत्र, श्रीरंग और सेतु बंध आदि कई तीर्थों में मैं इधर उधर विचरता रहा किन्तु मुझे कहीं भी मन को संतोष देने वाली शान्ती नहीं मिली इस समय अधर्म के सहायक कल्यूग ने सारी पृत्वी को पीडित कर रखा है अब यहां सत्य, तप, शोच, दया, दान, आदि कुछ भी नहीं है बेचारे जीव केवल अपना पेट पालने में लगे हुए हैं वे असत्य भाशी, आलसी, मंद बुद्धी, भाग्यहीन, उपद्रव ग्रस्त हो गए हैं जो साधु संत कहे जाते हैं वे पूरे पाखंडी हो गए हैं देखने में तो वे विरक्त हैं, किन्तु स्त्री धन आदि सभी का परिग्रह करते हैं घरों में इस्त्रियों का राज्य है, साले सलाकार बने हुए हैं लोब से लोग कन्या विक्रय करते हैं और इस्त्री पुरुषों में कलह मचा रहता है महात्माओं के आश्रम, तीर्थ और नदियों पर यवनों का अधिकार हो गया है उन दुष्टों ने बहुत से देवाले भी नश्ट कर दिये हैं इस समय यहां न कोई योगी है, न सिद्ध है, न ज्यानी है और न सतकर्म करने वाला ही है सारे साधन इस समय कलिरूप दावा नल से जल कर भस्म हो गये हैं इस कलियुग में सभी देशवासी बाजारों में अन बेचने लगे हैं ब्राह्मन लोग पैसा लेकर वेद पढ़ाते हैं और इस्त्रियां वेश्या विर्ति से निर्वाह करने लगी हैं इस तरह कलियुप के दोश देखता और प्रित्वी पर विचरता हुआ मैं यमुना जी के दट पर पहुँचा जहां भगवान श्री कृष्ण की अनेकों लीलाएं हो चुकी हैं मुनिवरो सुनिए महां मैंने एक बड़ा आश्चर्य देखा महां एक युवती इस्त्री खिन्न मन से बैठी थी उसके पास दो व्रिद्ध पुरुष अजेत अवस्था में पड़े जोर जोर से सांस ले रहे थे वह तरुनी उनकी सेवा करती हुई कभी उन्हें चेत कराने का प्रैत्न करती और कभी उनके आगे रोने लगती थी और बार बार समझाती जाती थी दूर से यह सब चरित देखकर मैं कुतूहल वश उसके पास चला गया मुझे देखकर वह युवती खड़ी हो गई और बड़ी व्याकुल होकर कहने लगी युवती ने कहा अजी महात्मा जी छन भर ठहर जाईए और मेरी चिंता को भी नश्ट कर दीजिए आपका दर्शन तो संसार के सभी पापों को सर्वता नश्ट कर देने वाला है आपके वचनों से मेरे दुख की भी बहुत कुछ शान्ती हो जाएगी मनुष्य का जब बड़ा भाग्य होता है तभी आपके दर्शन हुआ करते हैं नारज जी कहते हैं तब मैंने उस इस्त्री से पूछा देवी तुम कौन हो ये दोनों पुरुष तुम्हारे क्या होते हैं और तुम्हारे पास ये कमल नैनी देवियां कौन है तुम हमें विस्तार से अपने दुख का कारण बताओ जीवती ने कहा मेरा नाम भक्ती है ये ज्यान और वैराग्य नामक मेरे पुत्र है समय के फेर से ही ये ऐसे जरजर हो गए है ये देवियां गंगाजी यादी नदियां है ये सब मेरी सेवा करने के लिए ही आई है इस प्रकार साक्षात देवियों के द्वारा सेवित होने पर भी मुझे सुख शान्ती नहीं है तपोधन अब ध्यान देकर मेरा वृत्तान को सुनिए मेरी कथा वैसे तो प्रसिद्ध है फिर भी उसे सुनकर आप मुझे शान्ती प्रदान करें मैं द्रविड देश में उत्पन्न हुई करनाटक में बढ़ी कहीं कहीं महाराष्ट में सम्मानित हुई किन्तु गुजरात में मुझे को बुढ़ापे ने आगहरा वहां घोर कलियुक के प्रभाव से पाखंडियों ने मुझे अंग भंग कर दिया चिरकाल तक यह अवस्था रहने के कारण मैं अपने पुत्रों के साथ दुरबल और निस्तेज हो गई अब जब से मैं व्रिंदावन आई तब से पुनह परमसुंदरी सरूपवती नवयुवती हो गई हूँ किन्तु सामने पड़े हुए ये दोनों मेरे पुत्र ठके मांदे दुखी हो रहे हैं अब मैं यह स्थान छोड़कर अन्यत्र जाना चाहती हूँ ये दोनों बुढ़े हो गए हैं इसी दुख से मैं दुखी हूँ मैं तरुनी क्यों? और ये दोनों मेरे पुत्र बुढ़े क्यों? हम तीनों साथ साथ रहने वाले हैं फिर यह विपरीतिता क्यों? होना तो यह चाहिए कि माता बुढ़ी हो और पुत्र तरुन इसी से मैं आश्चर चकित चित्थ से अपनी इस अवस्था पर शोग करती रहती हूँ आप परम बुधिमान एवं योग निती हैं इसका क्या कारण हो सकता है बताईए नारद जी ने कहा साद्वी मैं अपने हृदय में ज्ञान द्रिष्ट से तुम्हारे समपूर्ण दुख का कारण देखता हूँ तुम्हें विशाद नहीं करना चाहिए श्री हरी तुम्हारा कल्यान करेंगे सूत जी कहते हैं मुनिवर नारद जी ने एक छण में ही उसका कारण जान कर कहा नारद जी ने कहा देवी सावधान होकर सुनो यह दारुन कल्यूग है इसी से इस समय सदाचार, योगमार्ग और तप आजी सभी लुप्त हो गये हैं लोग शठता और दुषकर्म में लगकर अघासुर बन रहे हैं संसार में जहां देखो वही सत्पुरुष दुख से मलान हैं और दुष्ट सुखी हो रहे हैं इस समय जिस बुद्धिमान पुरुष का धैर्य बना रहे वही बड़ा ज्यानी या पंडित है प्रित्वी क्रमशह प्रतिवर्ष शेष जी के लिए भार रूप होती जा रही है अब यह जूने योग्य तो क्या देखने योग्य भी नहीं रह गई है और न इसमें कहीं मंगल ही दिखाई देता है अब किसी को पुत्रों के साथ तुम्हारा दर्शन भी नहीं होता विशया नुराग के कारण अन्धे बने हुए जीवों से उपेच्षित होकर तुम जरजर हो रही थी व्रिंदावन के संयोग से तुम फिर नवीन तरुनी हो गई हो अतह यह व्रिंदावन धाम धन्य है जहां भक्ति सर्वत्र नृत्य कर रही है परंतु तुम्हारे इन दोनों पुत्रों का यहां कोई ग्राहक नहीं है इसलिए इनका बुढ़ापा नहीं छूट रहा है यहां इनको कुछ आत्मसुख की प्राप्ति होने के कारण यह सोते से जान पड़ते हैं भक्ति ने कहा राजा परीक्षित ने इस पापी कल्यूग को क्यों रहने दिया इसके आते ही सब वस्तूओं का सार न जाने कहां चला गया करुणा मैश्री हरी से भी यह अधर्म कैसे देखा जाता है मुने मेरा यह संदेह दूर कीजिये आपके वचनों से मुझे बड़ी शान्ती मिली है नारज जी ने कहा बाले यदि तुमने पूछा है तो प्रेम से सुनो कल्याणी मैं तुम्हें सब बताऊंगा और तुम्हारा दुख दूर हो जाएगा जिस दिन भगवान श्री कृष्ण इस भूलोक को छोड़कर अपने परमधाम को पधारे उसी दिन से यहां सम्पूर्ण साधनों में बाधा डालने वाला कल्यूग आ गया दिग्विजे के समय राजा परिक्षित की द्रिष्टी पढ़ने पर कल्यूग दीन के समान उनकी शरण में आया भ्रमर के समान सारग्राही राजा ने यह निश्चे किया कि इसका वध मुझे नहीं करना चाहिए क्योंकि जो फल तपस्या योग एवं समाधि से भी नहीं मिलता कल्यूग में वही फल श्री हरी कीरतन से ही भली भाती मिल जाता है इस प्रकार सारहीन होने पर भी उसे इस एकही दृष्टि से सार युक्त देखकर उन्होंने कल्यूग में उत्पन होने वाले जीवों के सुख के लिए ही इसे रहने दिया था इस समय लोगों के कुकर्म में प्रवृत्त होने के कारण सभी वस्तुओं का सार निकल गया है और प्रित्वी के सारे पदार्थ बी जहीन भूसी के समान हो गये हैं ब्राह्मन केवल अन्धनादी के लोभुष घर घर एवं जन जन को भागवत की कथा सुनाने लगे हैं इसलिए कथा का सार चला गया तीर्थों में नाना प्रकार के अत्यन्त घोर कर्म करने वाले नास्तिक और नारकी पुरुष भी रहने लगे हैं इसलिए तीर्थों का भी प्रभाव जाता रहा जिनका चित, निरंतर, काम, क्रोध, महान, लोभ और त्रिष्णा से तपता रहता है वे भी तपस्या का ढों करने लगे हैं इसलिए तपका भी सार निकल गया मन पर काबू न होने के कारण तथा लोभ, दंभ और पाखंड का अश्रय लेने के कारण एवं शास्त्र का भ्यास न करने से ध्यान योग का फल मिट गया पंडितों की यह दशा है कि वे अपनी इस्त्रियों के साथ भैसों की तरह रमन करते हैं उनमें संतान पैदा करने की ही कुशलता पाई जाती है मुक्ति साधन में वे सरवथा अकुशल हैं संप्रदाया नुसार प्राप्त हुई वैश्नवता भी कहीं देखने में नहीं आती इस प्रकार जगह जगह सभी वस्तूओं का सार लुप्त हो गया है यह तो इस युग का सभाव ही है इसमें किसी का दोश नहीं है इसी से पुंडरी काक्ष भगवान बहुत समीप रहते हुए भी यह सब सह रहे हैं सूत जी कहते हैं शोनक जी इस प्रकार देवर्शी नारद के वचन सुनकर भक्ति को बड़ा आश्चरिय हुआ फिर उसने जो कुछ कहा उसे सुनिये भक्ति ने कहा देवर्शे आप धन्य है मेरा बड़ा सवभाग्य था जो आपका समागम हुआ संसार में साधुओं का दर्शन ही समस्त सिद्धियों का परम कारण है आपका केवल एक बार का उपदेश धारण करके कयाधु कुमार प्रलाद ने माया पर विजय प्राप्त कर ली थी ध्रुव ने भी आपकी कृपा से ही ध्रुवपद प्राप्त किया था आप सर्व मंगल में और साक्षात श्री ब्रह्मा जी के पुत्र हैं मैं आपको नमस्कार करती हूँ